आज हम बनाएंगे कुछ अलग तरह की मिठाई और ये है doda barfi, जो दिल्ली और हरियाणा के साइड पे बहुत फेमस है और सर्दियों के दिनों में इसे बहुत बनाया जाता है। ये खाने में थोड़ी फजी होती है और हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। तो आज हम इस रेसिपी को बिना घंटों पकाए, कुछ भी मेहनत करे बिना ही हम इजी तरीके से और क्विकली इसे बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरी चैनल Cook with Shagun को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए क्या करना है, ये लाल बटन है उसको प्रेस करिए और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करिए। यहाँ पे मैंने एक कुकर लिया है और इसमें तीन बड़े चम्मच देसी घी डाल दिया है और घी को थोड़ा हम गर्म होने देंगे। उसके बाद इसमें मैंने डाला है एक कप, अ, जो ब्रोकन व्हीट आता है गेहूं का दलिया, वो डाला है। वैसे तो ये मिठाई बनती है गेहूं को अंकुरित करने के बाद उसमें से बनती है, पर दलिया भी गेहूं को अंकुरित करने के बाद ही दलिया भी उसमें से ही बनता है। तो आज हम दलिया से बनाएंगे, वो भी क्विक वाली, क्योंकि यहाँ पे हम क्या करेंगे, दलिया को थोड़ा दो मिनट मीडियम आंच पे थोड़ा सा भून लेंगे और उसके बाद उसको हम व्हिसल में पका लेंगे। तो ये इजी तरीके से क्विक बन जाता है, वरना आपको क्या करना पड़ता है, इसको अच्छी तरह से भुनने के बाद बहुत टाइम तक उसको, अ, दूध में उसको उबालना पड़ता है, उसको पकाना पड़ता है, वैसे बनता है। बट हम क्या करेंगे, इस कुकर में ही इजी तरीके इसको बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो दलिया था वो भी अच्छी तरह से भून चुका है। इसको यहाँ पे मैंने बहुत ब्राउन नहीं ब-, किया है, इसको थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा ब्राउन हो जाए उसके बाद ही हम इसको भुनना छोड़ देंगे। तो आप देख पा रहे हो कि धीरे-धीरे जो दलिया है वो भी ब्राउन होने लगा है। और गैस की आंच हमें यहाँ पे मीडियम रखनी है, हाई नहीं रखनी है। तो यहाँ पे दलिया भी डार्क ब्राउन कलर का हो चुका है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी भी आपको यहाँ पे जिस कप में आपने दलिया लिया था बस उसी कप के हिसाब से आपको तीन कप इसमें पानी ऐड करना है। और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद जो उस ढक्कन है उसको ढकने के बाद आप यहाँ पे छः विसल लगा लीजिए, तो आपका दलिया बिल्कुल परफेक्ट कुक हो जाएगा। तो चलिए हम छः विसल कुकर के लगा लेते हैं, तो दलिया भी पक जाएगा इसमें। हमारा दलिया जब तक वहाँ पे पक रहा है तब तक यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है और उसके अंदर मैंने एक कप दूध डाला है और चार बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर डाला है और एक बड़ी चम्मच कोको पाउडर डाला है। कोको पाउडर क्या करेगा, थोड़ा सा अच्छा सा इसका मिठाई का कलर लाएगा। और जो मिल्क पाउडर है वो हमने क्यों डाला है, क्यों-, क्योंकि हम इसमें कोई भी मावे का या कंडेंस मिल्क का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए हमने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाला है। तो अच्छी तरह से उसको मिक्स कर लीजिए। और दूसरी तरफ आप देख पाओगे कि जो दलिया था वो भी कुक हो चुका है कम्प्लीटली, उसमें पानी भी नहीं है। तो अच्छी तरह से छः सीटी में तो हमारा दलिया भी पक जाता है। तो यहाँ पे जो पका हुआ दलिया था उसको मैंने एक कढ़ाई में डाल दिया, दिया है और यहाँ पे हम इसको अच्छी तरह से दूध में पकाएंगे। जो मिक्सचर था मिल्क पाउडर और कोको पाउडर का, वो दूध हम यहाँ पे डाल देंगे। और आप यहाँ पे गैस की फ्लेम क्या करिए, मीडियम रखें और उसको पाँच से छः मिनट या सात मिनट तक उसको मीडियम आंच पे ही हमें इसको पकाना है। तो ये दूध में अच्छी तरह से पक जाएगा और ये मिल्क पाउडर है वो हमारी मिठाई को एक अच्छा सा मावे का टेक्सचर देगा। तो बस आप इसी तरह से इसको पाँच छः मिनट पका लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक चम्मच क्या किया है, नींबू जो आता है उसका रस डाला है। इसे क्या होगा कि जो दूध है वो फटेगा और इसमें से छेना बनेगा, तो ये मिठाई और भी अच्छी लगेगी। तो बस इसी तरह से आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो आप देख पाओगे जो दूध है वो धीरे धीरे फटने लगा है और एक अच्छा सा छेना भी अंदर बन चुका है और ये मिठाई उससे बहुत बढ़िया टेस्टी लगेगी। तो उसको दो तीन मिनट आप और पकाइए। उसके बाद यहाँ पे एक कप मैंने शुगर डाला है। आप थोड़ा सा इसमें शुगर ऐड कर सकते हो, डेढ़ कप भी डाल सकते हो, पर मैंने बहुत मीठी मिठाई नहीं बनाई है तो मैंने यहाँ पे एक कप ही डाला है। तो चीनी को आप अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लीजिए और हम इसको और पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए। तो ये जैसे जैसे पकती जाएगी वैसे वैसे क्या होगा कि इसका कलर भी थोड़ा डार्क होने लगेगा। तो यहाँ पे फ्लेवर के लिए मैंने थोड़ी इलायची पाउडर डाला है और रेड कलर मैंने क्यों डाला है क्योंकि कोको पाउडर के अंदर हम रेड कलर डालेंगे तो मिठाई का जो ये ब्राउन कलर है वो अच्छी तरह से निखर के आएगा। तो दो ड्रॉप्स ही आप डालना, ज़्यादा मत डालना वरना मिठाई का कलर थोड़ा अलग लगेगा। तो यहाँ पे दो ड्रॉप्स डाल दिए हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स किया है। फिर से हम यहाँ पे मीडियम आंच कर लेंगे और इसको हम अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक इसमें जो दूध है और वो इसमें रिड्यूस ना हो जाए और ये मिठाई थोड़ी सी गाढ़ी ना बन जाए तब तक हम इसको पकाएंगे। वो भी छः सात मिनट में ही पक जाती है। तो छः सात मिनट के बाद आप देख पाओगे कि थोड़ा थोड़ा घी उसमें से किनारे से निकलने लगा है, छूटने लगा है मिठाई में से। और मैंने दो बड़े चम्मच और इसमें डाला था क्योंकि घी क्या करेगा, जो मिठाई है उसको जमने में मदद करेगा। तो बस आप धीरे धीरे इसको पकाते जाइए और देख पाओगे छः से सात मिनट के बाद ये मिठाई एकदम गाढ़ी होने लगेगी और जो पैन है उसमें से भी, कढ़ाई में से भी छूटने लगेगी और इस तरह से एकदम गाढ़ी बन जाएगी। तो हमें इसको इसी तरह से और पकाना है एक दो मिनट। तो आपकी मिठाई पंद्रह मिनट में तो ये कम्प्लीटली कुक हो जाएगी, परफेक्ट बन जाएगी और एकदम टेस्टी वाली ये मिठाई बनती है और दलिया की वजह से ये बहुत ही हेल्दी मिठाई है। तो आप घर पे ज़रूर इसे एक बार ट्राई करना। तो मिठाई अच्छी तरह से पक चुकी है। तो यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और यहाँ पे एक मिठाई का जो टीन है उसके अंदर मैं इसको डाल दूँगी और अच्छी तरह से हम क्या करेंगे, इसका एक लेयर कर लेंगे। और आप चाहो तो मिठाई को कोई भी शेप दे सकते हो। यहाँ पे मुझे स्क्वायर शेप देना है तो मैंने इस तरह से इसको ऐसे टीन में डाला है। तो अच्छी तरह से इसको फैला लीजिए और एकदम लेयर ऊपर से स्मूथ सा बना लीजिए।
तो यहाँ पे मैंने बादाम और पिस्ता को इस तरह से कट कर लिया है और उसको इस मिठाई के ऊपर हम फैला देंगे और हाथों की मदद से या स्पैचुला की मदद से उसको ऊपर से प्रेस करेंगे तो अच्छी तरह से इसमें चिपक जाएगा। अच्छी तरह से ड्राई फ्रूट्स को फैलाने के बाद हमें इस मिठाई को सेट करना है। तो हमें इसे दो घंटे के लिए फ्रीज़ में रखना है। फ्रीज़ में रखने के बाद क्या होगा कि ये मिठाई अच्छी तरह से सेट हो जाएगी और खाने के लिए तैयार हो जाएगी। तो दो घंटे के बाद आप देख सकते हो अच्छी तरह से मिठाई सेट हो चुकी है। तो मैं चाकू की मदद से उसको स्क्वायर पीस में कट कर लूँगी। आप घर पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही हेल्दी मिठाई है। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल Cook with Shagun को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। Thank you for watching.